चलिए समझते हैं कि पॉइंट वाली जोड़ को कैसे किया जाता है। काफ़ी लोगों की कंफ्यूज होता है, वो गलती करते हैं। देखिए यहाँ पे तीन पॉइंट इकतालीस प्लस बीस प्लस चार पॉइंट पाँच, ये तीनों संख्याओं को हमें ऐड करना है, जिसके अंदर दो तो पॉइंट वाली संख्या और एक बिना पॉइंट वाली संख्या है, ठीक है। तो सबसे पहले इनको लिखने का तरीका समझना। अगर आपने लिखने का तरीका समझ लिया तो आपके पॉइंट वाली जोड़ है वो कभी गलती नहीं होगी। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहली डिजिट है, ये मैं लिखूँगा तीन पॉइंट इकतालीस, ठीक है। उसके बाद में आपको देखिए बिना पॉइंट वाली संख्या मिली है बीस, तो इसको कैसे लिखना है, तो आपको क्या करना है, हमेशा जो बिना पॉइंट वाली संख्या उसको पॉइंट वाली बनाना है ताकि गलती नहीं हो। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, बीस यहाँ लिखूँगा, देखिए जीरो और यहाँ लिखूँगा दो। अब पॉइंट के बाद में जीरो कितने भी लगा सकते हो आप, पॉइंट के बाद में जो जीरो आते हैं उनका कोई मतलब नहीं होता। तो यहाँ मैं पॉइंट लगाऊंगा, उसके बाद में जीरो मुझे कितनी चाहिए, देखो दो डिजिट यहाँ मिल रहे हैं पॉइंट के बाद में एक और दो, तो जीरो लगा सकता हूँ मैं, एक और ये दो, यानी कि ये बीस ही है, सिर्फ मैंने इसको दूसरे तरीके से लिखा है, यानी बीस पॉइंट जीरो जीरो, ताकि हमारी जोड़ है वो सही ढंग से हो जाए। अब देखिए चार पॉइंट पाँच है, तो यहाँ पर भी पॉइंट के नीचे पॉइंट लिखना है, कुल मिला के पॉइंट के नीचे पॉइंट है वो चलते रहना, तो आपके गलती बिल्कुल नहीं होगी। तो यहाँ पे चार पॉइंट पाँच है, तो मैं देखिए पॉइंट के इधर वाली जो संख्या है वो चार लिखेंगे और पॉइंट के इधर वाली जो संख्या है वो इधर आ जाएगी। पॉइंट के नीचे पॉइंट आने के बाद में आपको लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड कंटिन्यू लिखते जाना है। पॉइंट के इधर वाली ऐसे लिखते रहो और पॉइंट के लेफ्ट हैंड साइड वाली ऐसे लिखते रहो, ठीक है। अब इनको करना है ऐड, ओके। तो यहाँ पे अब देखिए जीरो जीरो अगर लगाना चाहें तो यहाँ पर भी लगा सकता हूँ मैं, पाँच के बाद में यहाँ जीरो लगा दो, क्योंकि पॉइंट के बाद में जो जीरो होता है उसका कोई मतलब नहीं होता। और इधर भी पहले भी लगा सकते हैं, चार से पहले भी जीरो लगा सकते हैं और तीन से पहले भी जीरो लगा सकते हैं, ताकि ये पूरी जो संख्या है वो एक जैसी आपको दिखे और जोड़ इजीली हो जाए। अब देखिए एक, जीरो और जीरो कितने हो गए, एक। उसी प्रकार चार, जीरो और पाँच इनको जोड़ेंगे तो कितने हो गए, नौ। अब देखिए पॉइंट के नीचे पॉइंट आ जाएगा, ये आ गया पॉइंट। फिर जोड़ दो तीन, जीरो और चार कितने हो गए, सात। और यहाँ पे जीरो, दो और जीरो ये आ जाएगा दो। तो ये आ गया आंसर, यानी सत्ताईस पॉइंट इक्यानवे। तो इस ढंग से आप अगर जोड़ करेंगे तो आपकी बिल्कुल गलती नहीं होगी।